हेलो नमस्कार दोस्तों, RKTECHNICAL में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज मैं आपके फ़ोन के जो वॉल्यूम की है इनकी एक तीन खास सेटिंग के बारे में बताऊंगा, जिसका इस्तेमाल करके दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तो दोस्तों अगर आप इस सेटिंग को सीखना चाहते हैं तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें और जो लोग भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लें, ताकि दोस्तों आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिलती रहे। तो दोस्तों चलते हैं पहली सेटिंग की ओर। जो पहली सेटिंग है दोस्तों, जैसे कि आप कई बार क्या होता है फ़ोन अपनी जेब में रख लेते हैं और आप ड्राइव करने लग जाते हैं। उस दौरान क्या होता है दोस्तों, जो आपकी वॉल्यूम की है ये प्रेस होने लग जाती है। कई बार आपकी जो वॉल्यूम है वो माइनस होने लग जाती है और माइनस होते होते दोस्तों वो साइलेंट मोड पे लग जाती है और उसी दौरान अगर किसी का कॉल आता है हमें तो पता नहीं चलता है कि किस पर्सन का कॉल आया है। लेकिन दोस्तों आपको मैं ऐसी सेटिंग बताऊंगा जो आपके फ़ोन में ही उपलब्ध होगी और उसे आप ऑन कर लेंगे तो आपकी जो वॉल्यूम है, अगर बटन प्रेस भी होगा तो आपकी जो वॉल्यूम है फ़ोन की वो कम नहीं होगी। तो इसके लिए दोस्तों आपने क्या करना है, एक बार अपने फ़ोन की जो वॉल्यूम है उसे अप करना है और इस सेटिंग को यहाँ पे ले आना है। और आप देखेंगे जो नीचे यहाँ पे सबसे ऊपर जो की आ रही है यहाँ पे वो रिंगटोन की आ रही है, जैसे कि ये देख सकते हैं आप। आपने क्या करना है, यहाँ पे मीडिया को लेके आना है। जैसे आप यूज़ वॉल्यूम फ्रॉम, आपने इस वाली सेटिंग को यहाँ से ऑन कर देना है। इससे क्या होगा, जो मीडिया वाली वॉल्यूम है वो ऊपर हो जाएगी। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, ये देख लीजिए। अब सेटिंग ऑन करने के बाद ये देख लीजिए, जब ये सेटिंग ऑन करने के बाद यहाँ पे मीडिया वॉल्यूम ऊपर आ गई है। इससे क्या होगा दोस्तों, जब भी आप ड्राइव करेंगे अगर आपका जो वॉल्यूम कम होएगी वो मीडिया की वॉल्यूम कम होएगी, यानी जिससे आप गाने वगैरह सुनते हैं वो, क्योंकि गाने तो आप तभी सुनेंगे जब आपका फ़ोन आपके हाथ में होगा, यानी जब आप ड्राइव करेंगे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी, आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे नहीं होगा। तो दोस्तों बढ़ते हैं अब दूसरी सेटिंग की ओर। तो जो दोस्तों मैं आपको जो भी ये सेटिंग बता रहा हूँ ये एंड्रॉयड टेन पर ही उपलब्ध होंगी, अदरवाइज़ दूसरे मतलब कि एंड्रॉयड वर्जन में आपको ये सेटिंग अभी देखने को नहीं मिलेंगी। तो दोस्तों जो दूसरी सेटिंग है उसके बारे में बता देता हूँ। उसके लिए आपको दोस्तों पहले मैं दोस्तों उस सेटिंग के फ़ायदे के बारे में बता देता हूँ। जैसे कि दोस्तों हम अपना फ़ोन कई बार अपने फ़ोन में हेडफोन का इस्तेमाल करते हैं और गाने वगैरह म्यूज़िक वगैरह सुनते हैं, लेकिन दोस्तों कई बार हम अपना फ़ोन रख देते हैं, हमारे बच्चे हमारा फ़ोन यूज़ करने लग जाते हैं और उसमें हेडफोन लगा के काफ़ी तेज़ आवाज़ करके गाने सुनने लग जाते हैं, जिससे क्या होगा दोस्तों, कान में बच्चों के जो ईयर है उनमें काफ़ी इफेक्ट पड़ सकता है। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा जब भी आपका फ़ोन इस्तेमाल करे और उसमें हेडफोन लगा के गाने वगैरह सुने, तो दोस्तों आप वहाँ पे एक लॉक सेट कर सकते हैं वॉल्यूम में, यानी कि एक लिमिट लगा सकते हैं वहाँ पे, उससे ज़्यादा वॉल्यूम होगी ही नहीं। तो उसके लिए दोस्तों आपने क्या करना है, आपने सेटिंग में जाना है। ये जो भी सेटिंग है दोस्तों आपके फ़ोन में उपलब्ध होगी। उसके लिए दोस्तों आपने सबसे पहले सेटिंग में आके दोस्तों आपने साउंड एंड वाइब्रेशन में जाना है। यहाँ पे दोस्तों आपको एक वॉल्यूम सेटिंग मिलेगी, इस पर ओके कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे थ्री डॉट में जाना है और मीडिया वॉल्यूम लिमिट पे आना है। जैसे ही दोस्तों आप मीडिया वॉल्यूम लिमिट में आएंगे, यहाँ पे दोस्तों वॉल्यूम ये देख लीजिए, यहाँ से इस, यहाँ पे आप इस लिमिट को लॉक कर सकते हैं। उसके लिए दोस्तों यहाँ पे आप अपना पिन लगा दें। पिन लगाने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप कंटिन्यू कर दें। जैसे ये देख लीजिए मैंने पिन लगा दिया है। अब दोस्तों क्या होगा, जब भी कोई बच्चा मेरे फ़ोन में हेडफोन लगाएगा और इसकी वॉल्यूम जब तेज़ करेगा, ये देख लीजिए यहाँ पे ये सेटिंग मांगेगा। जैसे ही दोस्तों वो सेटिंग में जाएगा और इसे ऑफ़ करेगा तो यहाँ पे वो पासवर्ड मांगने लग जाएगा जो आपने अभी सेट किया है। तो दोस्तों ये भी काफ़ी यूज़फुल सेटिंग है, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे आपके बच्चों के जो कान है वो सेफ़ रहेगा अगर कोई भी आपका बच्चा आपके फ़ोन को इस्तेमाल करता है। तो दोस्तों बढ़ते हैं अब तीसरी सेटिंग की ओर। तो दोस्तों उसके लिए आपने क्या करना है, अपने डायलर पैड में जाना है, यहाँ पे थ्री डॉट में जाना है और सेटिंग में जाना है। जैसे ही दोस्तों आप सेटिंग में आ जाएंगे, अब दोस्तों क्या होता है, कई बार हम फ़ोन अपना जेब में से निकालते हैं और उस समय किसी का फ़ोन आता है तो दोस्तों क्या होता है, हमें स्क्रीन पर टच करना पड़ता है फ़ोन पिक करने के लिए। यहाँ पे एक कॉल है आंसरिंग एंड एंडिंग कॉल्स। तो दोस्तों यहाँ पे इसको जब इस सेटिंग को आप ओपन करेंगे, यहाँ पे दोस्तों आप अगर चाहें तो अगर ये वाली सेटिंग को ओपन कर दें, जहाँ से दोस्तों आप अगर प्लस वाली वॉल्यूम को दबाएंगे तो जो, जो भी आपका फ़ोन आ रहा होगा वो पिक हो जाएगा। और दोस्तों अगर आप इस सेटिंग को ऑन करके रखेंगे तो आपको यहाँ पे डिस्प्ले पे टच करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप यहीं से ही अपना फ़ोन पिक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये भी काफ़ी यूज़फुल सेटिंग है। और दोस्तों एक सेटिंग ये भी है कि जैसे साइड वाला की जो पावर की अगर आप उसे प्रेस करेंगे तो कॉल एंड हो जाएगी। वैसे तो दोस्तों इस सेटिंग को ऑन करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि दोस्तों यहाँ से आपका फ़ोन कट सकता है बाई चांस। पर दोस्तों ये वाली सेटिंग जो मैंने आपको बताई है, ये आंसर वाली, ये काफ़ी यानी कि आप वॉल्यूम की से ही अपने फ़ोन को पिक कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छी मतलब कि दोस्तों सेटिंग है, इसका इस्तेमाल करें। तो दोस्तों आई होप जो भी जानकारी मैंने दी है आप सभी लोगों को अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों ऐसी वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों कमेंट ज़रूर करें। तो दोस्तों मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट वीडियो में। आपका दिन शुभ हो।